वैसे बच्चे जिनकी आईबीपीएस PO की प्री टेस्ट है, उन सबको ऑल द बेस्ट। बेहतर करके आइए और एकदम जो नेचुरल गेम है वो करके आइए, बिंदास, किसी भी तरह का टेंशन नहीं लेना है। So all the best IBPS के लिए आप सबको ऑल द बेस्ट. भगवान आपके मन को इतना शांत रखे कि आप अपना सबसे उम्दा परफॉर्मेंस दे करके आइए। एक बार फिर से all the best. Hello and very warm welcome to all of you. कैसे हैं आप सब? मैं आपका मेंटर एक बार फिर से आपके सामने उपस्थित हो गया हूं LearnEnglishWithoutRules के एक नए और फ्रेश सेशन के साथ। आज का ये सेशन एक बार फिर से जिस प्रकार से मैं कहता आया हूं सभी के लिए बराबर महत्व वाला है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं उसी वोकैबुलरी के सेशन की जिसके नौ एपिसोड अब तक आपके सामने रखे गए हैं और अमूमन पांच सौ से ज्यादा शब्द मैंने आपके सामने रखा है, उसकी मीनिंग बताई है, साथ में सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल करें उसके लिए भी हमने सेंटेंस आपके सामने रखा है। उसी तरीके से आज यहां पर मैं उसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए दसवें एपिसोड के साथ आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। इसमें भी पांच नए वर्ड्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच की फैमिली मेंबर में वो किस जगह से जुड़ा हुआ है उसकी जानकारी, साथ में Hindi meaning, English meaning, antonyms, synonyms और सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल करते हैं इसकी बात आपके सामने हम करेंगे। मैं यहां पर आप सबसे एक ही बात कहूंगा कि ये जो सेशन है, आप किसी भी एग्जामिनेशन के क्वेश्चन पेपर को देख लो, ये सारे के सारे ऐसे ट्रेंडिंग वर्ड्स हैं जो आपको हर जगह पर दिखने के लिए मिलेंगे। वो सामान्य वर्ड्स जो आपके हर एक प्रकार के एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, जो कि आपके लिए नितांत जरूरी है। इसलिए बहुत जरूरी है कि वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें, वर्ड्स को नोट डाउन करें, दो चार बार रिवीजन करके छोड़ दें और जैसा कि मैंने पहले कहा है कि इसके पीछे की जो श्रृंखला है उसको भी बीच-बीच में आपको रिवीजन करते रहना है। मैं एक ऑल्टरनेट डेज पर ये वीडियोस लेकर के इसलिए आता हूं ताकि जिस दिन इसकी वीडियो नहीं आती है आप उसका रिवीजन करें। तो चलिए यहां पर बिना देरी किए हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। नोटबुक और पेन लेकर के तैयार हो जाइए, देखते हैं कि आज के सेशन में कौन-कौन से नए वर्ड्स लाए गए। चलिए देखा जाए। आइए हम आज सेशन की शुरुआत करते हैं और बारी-बारी से पांचों शब्द आपके सामने रखते हैं और चलिए साथ मिलकर के सीखते हैं कुछ नए वर्ड्स, उसके सेंस और यूजेस को। सेशन को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि यहाँ से अपलोड की गई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले और आपका कोई भी सेशन मिस ना हो। लाइक और शेयर करने में कंजूसी नहीं कीजिएगा। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं और जैसा कि आपको पता है कि मैं यहाँ पर एक कोटेशन के साथ शुरुआत करता हूं, तो आज भी यहाँ पर एक कोटेशन है और ये है स्वामी विवेकानंद। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं स्वामी विवेकानंद की। ये जो कोटेशन है <clears throat> विवेकानंद जी की है। इन्होंने क्या कहा है देखिए, बड़े ही आसान शब्दों में इन्होंने कहा है कि everything is easy when you are busy. बिल्कुल, आप अगर लगे रहते हैं, काम करते रहते हैं, व्यस्त रहते हैं, तो आपके लिए हर चीज आसान है। और but nothing is easy when you are lazy. और आपको पता है कि आलसी लोगों के लिए कुछ भी आसान नहीं होता है। वैसे मैं इसी संदर्भ में एक बात आपसे पूछना चाहूंगा, मुझे कमेंट में लिख करके बताइएगा कि अगर आपको कोई काम करवाना हो तो आप किससे करवाएंगे? व्यस्त आदमी से करवाएंगे या जो फुर्सत में रहता है उससे करवाएंगे? कमेंट में लिख करके मुझे बताइएगा जरूर कि अगर आपको कोई काम करवाना हो तो आप व्यस्त आदमी से करवाएंगे या जो फुर्सत में रहता है उससे करवाएंगे। चलिए हम वापस आते हैं यहां पर, कमेंट में लिख करके मुझे बताइएगा जरूर। यहां पर क्या कह रहा है कि everything is easy when you are busy. बिल्कुल, अगर आप व्यस्त हैं, अगर आप काम करने के आदी हैं, व्यस्त हैं तो इसका मतलब है काम करने के आदी हैं, तो आपके लिए दुनिया की कोई भी चीज जो है ना वो कठिन नहीं है, सब चीज क्या है, आसान है। लेकिन बट नथिंग is easy, कुछ भी आसान नहीं है जब आप क्या है, लेजी हैं, जब आप सुस्त हैं, किसी काम के नहीं हैं, ऐसे ही आलसी की तरह बैठे रहते हैं, तो आपके लिए दुनिया की हर चीज कठिन है। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला शब्द एपोप्लेक्टिक। क्या है? एपोप्लेक्टिक। अब देखिए ये एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है। एपोप्लेक्टिक एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है। इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली इनरेज्ड, मतलब है बहुत ज्यादा गुस्सा में होना, ठीक है, एक्सट्रीमली इनरेज्ड। और देखिए अत्यधिक क्रोधित, और इसका लकवा से ग्रसित भी होता है, पैरालाइज्ड। यहां पर मिस है, आप हिंदी मीनिंग यहां पर है पैरालाइज्ड। एपोप्लेक्टिक को हम पैरालाइज्ड के सेंस में भी, लकवा से ग्रस्त के सेंस में भी इस्तेमाल करते हैं। तो दो तरीके से इस्तेमाल होता है, एक तो होता है एक्सट्रीमली इनरेज्ड, अत्यधिक क्रोधित, या लकवा से ग्रसित। चलिए सिनोनिम्स की बात करें तो फ्यूरियस मतलब होता है आग बबूला या कुपित। अगला क्या है? एनरेज्ड। देखिए यहां पर भी है एनरेज्ड, इसका मतलब होता है क्रुद्ध। फिर क्या है? इंसेंस्ड मतलब होता है नाराज। उसके बाद है रैथफुल मतलब होता है क्रुद्ध या कुपित। यहां पर देखिए कि एक जो लाइन खींची गई है वो दूसरे मीनिंग के लिए है। ये जो शब्द है ना लकवा से ग्रसित होना, पैरालाइज्ड के सेंस में, उसका सिनोनिम्स ये सब नहीं होगा। एपोप्लेक्टिक का जब इस्तेमाल एक्सट्रीमली एनरेज्ड के तौर पर होगा, अत्यधिक क्रोधित के सेंस में होगा, तब जो इसका सिनोनिम्स होगा वो होगा फ्यूरियस, एनरेज्ड, इंसेंस्ड और रैथफुल। क्या होगा? फ्यूरियस, एनरेज्ड, इंसेंस्ड और रैथफुल। अब देखिए कि पैरालाइज्ड के सेंस में पहला ही है पैरालाइज्ड मतलब है लकवा से ग्रसित, दूसरा है स्टैग्नेंट, इसका मतलब होता है निष्क्रिय या गतिहीन, वो, वो भी सेंस है इसका। लकवा से ग्रसित होने का मतलब है कि जर हो गया, स्थिर हो गया। स्टैग्नेंट कहने का मतलब है निष्क्रिय और गतिहीन। स्टेडफास्ट का मतलब है स्थिर या अविचल, ठीक है। और इनर्ट का मतलब भी होता है जर या अक्षम। तो इस सेंस में अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो ये चारों इस्तेमाल हो सकता है इसके सिनोनिम्स के तौर पर, paralysed, stagnant, steadfast and inert. देखिए जब मैं सिनोनिम्स बताता हूं तो ये संदर्भ के हिसाब से बदलता है। किसी संदर्भ में हो सकता है कि ये इस्तेमाल हो, किसी संदर्भ में ये इस्तेमाल हो, वो उसका जो है समानार्थी होता है, संदर्भ के हिसाब से वो मीनिंग प्रसिद्ध करेगा। तो पहला जो एक्सट्रीमली इनरेज्ड है एपोप्लेक्टिक का सेंस, उसमें सिनोनिम्स की बात करें तो वो है फ्यूरियस, एनरेज्ड, इंसेंस्ड और रैथफुल। अगर हम लकवा से ग्रसित पैरालाइज्ड की बात करें तो एपोप्लेक्टिक का पहला जो सिनोनिम है वो है पैरालाइज्ड, दूसरा है स्टेगनेंट, तीसरा है स्टेडफास्ट और चौथा क्या है इनर्ट। चलिए अब इसके हम Antonyms की बात करें, प्लासिड, इसका मतलब होता है सौम्य और शांत। अगर अत्यधिक क्रोधित है तो उसके उल्टा में अगर हम कहें तो प्लासिड कह सकते हैं, जीनियल कह सकते हैं, हसमुख प्रसन्नचित कह सकते हैं, है ना। ट्रैंक्विल का मतलब होता है शांत या प्रशांत, है ना। अगला है एमिकेबल, मतलब होता है मित्रवत या मैत्रीपूर्ण। उसके बाद है एमिएबल, इसका मतलब भी होता है स्नेही और मिलनसार या प्रेम पात्र। अब देखिए कि फिर यहां पर जो है इस वाले हिस्से का इस सेंस में जो सिनोनिम्स आया वो इसके लिए है प्लेसिड, सौम्य, शांत, जीनियल, ट्रैंक्विल, एमिकेबल और एमिएबल। ये सारा अत्यधिक क्रोधित के सेंस में जब एपोप्लेक्टिक इस्तेमाल करेंगे तब Antonyms के तौर पर प्रयोग किया जाएगा। अब जब पैरालाइज्ड के सेंस में ले रहे हैं तो वहां पर हो जाएगा अलाइव, मतलब सक्रिय या फुर्तीला, लाइवली सक्रिय या फुर्तीला, और एक्टिव इसका मतलब भी है सक्रिय और क्रियाशील। तो देखिए एपोप्लेक्टिक दो तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, दो मीनिंग दे रहा है। पहला हो रहा है अत्यधिक क्रोधित के सेंस में, दूसरा हो रहा है लकवा से ग्रसित के सेंस में। तो पहले सेंस पर जब हम सिनोनिम्स की बात करें, फ्यूरियस, एनरेज्ड, इंसेंस्ड और रैथफुल, क्या है? फ्यूरियस, एनरेज्ड, इंसेंस्ड और रैथफुल। अगर हम इसके Antonyms की बात करें, प्लासिड, जीनियल, ट्रैंक्विल, एमिकेबल और एमिएबल, ये सेंस है अत्यधिक क्रोधित के Antonyms के तौर पर इस्तेमाल होने वाले वर्ड्स का। प्लासिड, जीनियल, ट्रैंक्विल, एमिकेबल और एमिएबल मतलब है मित्रवत, मैत्रीपूर्ण, एमिकेबल का। एमिएबल का मतलब है स्नेही और मिलनसार, ट्रैंक्विल का मतलब है शांत, प्रशांत, जीनियल का मतलब है हंसमुख और प्रसन्नचित, और प्लासिड का मतलब है सौम्य और शांत। अगर हम इसके दूसरे मीनिंग की बात करें, पैरालाइज्ड के सेंस में अगर हम इसका इस्तेमाल करें तो जो सिनोनिम्स आएगा वो होगा पैरालाइज्ड एपोप्लेक्टिक का, दूसरा होगा स्टेगनेंट, तीसरा होगा स्टेडफास्ट और ठीक है, इनर्ट। इधर क्या आएगा? अलाइव, लाइवली और एक्टिव, इस सेंस में इसका हम इस्तेमाल करेंगे। चलिए एग्जाम्पल देख ले। कह रहा है the apoplectic husband threatened to kill his wife's lover. यहां पर अत्यधिक क्रोधित के सेंस में इसका इस्तेमाल हुआ है, एक्सट्रीमली एनरेज्ड का। ये कह रहा है कि अत्यधिक क्रोधित पति ने धमकी दी to kill his wife's lover, अपने पत्नी के लवर को मारने की धमकी दी। The apoplectic husband threatened to kill his wife's lover. चलिए आज के सेशन का दूसरा वर्ड क्या है? इम्ब्रोग्लियो। क्या है? इम्ब्रोग्लियो। ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, इम्ब्रोग्लियो। पहला क्या वर्ड आया था अभी बताया जाए, पहला क्या वर्ड था? मैं तो ऐसे सेशन में आपको पीछे जाकर के बार बार परेशान करता हूं, पिछले सेशन में कौन सा हुआ, पिछले सेशन में कौन सा हुआ। उसी तरीके से जरूरी है कि आप दिमाग पर जोर डालिए कि पहला क्या पढ़े। एपोप्लेक्टिक दो सेंस में इस्तेमाल होता है, अत्यधिक क्रोधित और लकवा से ग्रसित। यहां पर दूसरा है इम्ब्रोग्लियो। अब देखिए इसका क्या मतलब होता है। इम्ब्रोग्लियो का मतलब होता है an extremely confused, complicated और embarrassing situation. An extremely confused, complicated and embarrassing situation मतलब है अव्यवस्था और उलझन वाली स्थिति, है ना। अव्यवस्था और उलझन वाली स्थिति के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। सिनोनिम्स है कॉम्प्लिकेशन, उलझन या जटिलता, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन पहला इसका है इम्ब्रोग्लियो का सिनोनिम। दूसरा क्या है? कॉम्प्लेक्सिटी, जटिलता, है ना, कॉम्प्लेक्स से बना है। और तीसरा है प्रिडिकमेंट, मतलब होता है कठिन परिस्थिति। क्या है? प्रिडिकमेंट मतलब होता है कठिन परिस्थिति। अगला देखिए प्लाइट, इसका मतलब है दुर्दशा या बदहाली, ठीक है। कॉन्ड्री, इसका मतलब होता है उलझन या असमंजस। और है मडल, मतलब होता है गड़बड़, उलझन या अस्त व्यस्तता। देखिए अब यहां पर हमने रखे छह वर्ड्स, क्या क्या रखे? इम्ब्रोग्लियो के जो सेंस के हिसाब से उसका समानार्थी है वो है कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लेक्सिटी, प्रिडिकमेंट, प्लाइट, कॉन्ड्री और मडल, है ना। कॉम्प्लिकेशन का मतलब है उलझन या जटिलता, कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब भी है जटिलता, प्रेडिकमेंट का मतलब है कठिन परिस्थिति, प्लाइट का मतलब है दुर्दशा या बदहाली, कॉन्ड्री का मतलब है उलझन, असमंजस और मडल का मतलब है गड़बड़, उलझन या अस्त व्यस्तता। पहला हमने क्या पढ़ा था? पहला था एपोप्लेक्टिक, दो मीनिंग ध्यान रखिएगा। चलिए अब इसके Antonyms की बात करें। ईज, ईज का मतलब होता है सुगमता और आसानी। अब देखिए इसको ना हम नाउन की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा कि सर मैंने इसको तो वर्ब में देखा है, ये नाउन की तरह भी इस्तेमाल होता है। ईज, ईज का मतलब होता है सुगमता या आसानी। हार्मनी का मतलब होता है समरसता और सामंजस्य, ठीक है। सिंप्लिसिटी का मतलब होता है सहजता और सरलता। अग्रीमेंट का मतलब होता है तालमेल और सहमति। अकॉर्ड का मतलब होता है सहमति और एकमत, और ये इससे पहले भी इस्तेमाल किया जा चुका है। मुझे लगता है कि ये सुन करके आपको फैमिलियर सा फील हुआ होगा कि अरे यार ये तो किसी सेशन में आ चुका है। तो देखिए Antonyms के तौर पर क्या आया? एम्ब्रोग्लियो का मतलब है एन एक्सट्रीमली कंफ्यूज्ड, कॉम्प्लिकेटेड और एम्बैरेसिंग सिचुएशन, मतलब है अव्यवस्था और उलझन की स्थिति के लिए। Synonyms क्या है? Complication, complexity, predicament, plight, quandary और मडल। ये हम इसके Synonyms के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। Antonyms की बात करें तो वो है ईज, हार्मनी, सिंप्लिसिटी, अग्रीमेंट और अकॉर्ड। चलिए सेंस देख लें। कह रहा है the Soviet Union became anxious to withdraw its soldiers from the Afghanistan imbroglio. Afghan imbroglio. कह रहा है the Soviet Union became anxious to withdraw its soldiers from Afghan imbroglio. देखिए अफगान की जो अवस्था, अस्त व्यस्तता और उलझन की स्थिति है, उसके लिए सोवियत यूनियन क्या है? एंक्शियस है, became anxious to withdraw its soldiers from Afghan imbroglio. एक बार फिर से पहला शब्द एपोप्लेक्टिक दो मीनिंग में इस्तेमाल होता है। पहला क्या है? अत्यधिक क्रोधित कुपित के सेंस में इस्तेमाल होता है, और दूसरा सेंस है पैरालाइज्ड का। दूसरा वर्ड मेरे पास आया है इम्ब्रोग्लियो, ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, मीनिंग है अव्यवस्था या उलझन। जो इसका Synonyms है वो है complication, complexity, predicament, plight, quandary और मडल। Antonyms है ईज, हार्मनी, सिंप्लिसिटी, अग्रीमेंट और अकॉर्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन का तीसरा वर्ड कैफकेस्क। क्या है? कैफकेस्क। ये एक एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है। कैफकेस्क अ नाइटमेरिश क्वालिटी है ना। क्या है भाई? विचित्र या अजीब। आपको एक वर्ड याद होगा पहले सेशन का पांचवां वर्ड बिजार याद होगा, सेम इसका सिनोनिम है वो। बिजार का मतलब होता है विचित्र और अजीब। Synonyms देखिए, स्ट्रेंज, अजीब और विचित्र, ये वही सारे Synonyms होंगे जो आपने बिजार में देखा होगा। अनकन्वेंशनल मतलब है अपरंपरागत, जो परंपरागत होता है वो नॉर्मल होता है, जो विचित्र होता है वो अपरंपरागत होता है, है ना। इनकॉन्ग्रुअस का मतलब होता है असंगत और विचित्र। उसके बाद है एबरेंट का मतलब होता है असामान्य और अजीब। बिजार मतलब क्या होता है? विचित्र। क्या होता है? विचित्र। तो तीसरा वर्ड क्या है? कैफकेस्क, मतलब होता है अ नाइटमेरिश क्वालिटी, मतलब है बिजार, विचित्र या अजीब। Synonyms क्या है? स्ट्रेंज, अनकन्वेंशनल, इनकॉन्ग्रुअस, एबरेंट और बिजार। सबका मीनिंग क्या है? अजीब, अपरंपरागत, असंगत, असामान्य, अजीब या विचित्र, इस सेंस में इस्तेमाल करते हैं। Antonyms को ले लें, ऑर्डिनरी सामान्य और मामूली, जो सामान्य होगा वो विचित्र होगा ही नहीं, नॉर्मली दिखेगा, है ना। नॉर्मल मतलब सामान्य या मामूली, कॉमन मतलब सामान्य या आम, फैमिलियर मतलब परिचित या जाना महना, जाना माना। जो जाना माना होगा उसके लिए हम विचित्र कभी कहेंगे ही नहीं, ये खुद का कॉमन सेंस है। चलिए सेंटेंस है कि my attempt to get a new passport turned into a Kafkaesque nightmare, मतलब एक अजीब से दिवा स्वप्न में बदल गया, है ना, अजीब सा नाइटमेयर हो गया वो। My attempt to get a new passport turned into a Kafkaesque nightmare. देखिए पहला वर्ड एपोप्लेक्टिक, दूसरा वर्ड जल्दी बताइए क्या था?
इम्ब्रोग्लियो। जी हाँ, क्या था? इम्ब्रोग्लियो। और तीसरा वर्ड है मेरे पास कैफकेस्क, विचित्र या अजीब। Synonyms है स्ट्रेंज, अनकन्वेंशनल, इनकॉन्ग्रुअस, एबरेंट और बिजार। मैं बार बार रिपीट करता हूं, मैं आपसे ये कह दूं कि मैं इसलिए रिपीट करता हूं क्योंकि बार बार आप सुनेंगे ध्यान से एकाग्र होकर के इसको, तो ये रह जाएगा आपके जहन में। जब ऑप्शन आएगा ना तो आप देखिएगा कि आप सही सही बना करके आइएगा। शर्त यही है कि आप इसको नोट डाउन करें और रिवीजन करते रहें। अगर आप इसको इग्नोर करेंगे, मैं बताऊंगा अगर कमेंट बॉक्स के सेशन में आया तो एक सेशन को तैयार करने में कितनी मेहनत लगती है। आपको लगता होगा कि ये तो ऐसे ही कहीं से आ जाता है, वर्ड्स है भाई, तो मैं बताऊंगा अगले दिन कि मुझे क्या पापड़ बेलना पड़ता है। तो प्लीज ये आप सब के लिए फायदेमंद है, चाहे आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं या आप अच्छी लेखनी चाहते हैं इंग्लिश में, Competitive Examination के स्टूडेंट्स हैं। मैं बस आपके को इतना ही कहूंगा कि मैं आपका 20 से 25 मिनट का समय लेता हूं, मैं आपको वो देकर जा रहा हूं जो जीवन में हमेशा आपके साथ रहेगा और आपकी पर्सनालिटी में चार चांद लगाएगा। इसलिए वीडियो पर बने रहिए और इसको इग्नोर नहीं कीजिएगा। ये सेशन सबसे जरूरी, हर तबके के चाहने वालों के लिए, इंग्लिश चाहने वालों के लिए जरूरी है। शब्द की जानकारी ना बहुत मुश्किल से मिलती है। आज तो दौर ऐसा है कि हर जगह पर सब चीज अवेलेबल है, बहुत कनेक्टिविटी बढ़ गई है। हम लोगों के समय में कहाँ होता था ऐसा। तो पढ़िए, आपके पास साधन उपलब्ध है तो। तो इसका क्या है, कैफकेस्क का है, एक बार फिर से याद करा लें। पहला क्या है, पहला है एपोप्लेक्टिक, दूसरा क्या है इम्ब्रोग्लियो, और तीसरा क्या है कैफकेस्क। चलिए, इसका जो synonyms है, इसका मीनिंग है विचित्र और अजीब। Synonyms है स्ट्रेंज, अनकन्वेंशनल, इनकॉन्ग्रुअस, एबरेंट और बिजार। Antonyms क्या है, ordinary, normal, common and familiar. Example, my attempt to get a new passport turn into a Kafkaesque nightmare. चलिए सेशन का अगला वर्ड ब्रेगाट। ठीक है, ब्रेगाट एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, ऐसे ब्रेगाट एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल होता है, लेकिन मैंने जो चुना है वो नाउन वाला यहां पर चुना है। ठीक है, ब्रेगाट नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, इसका मतलब होता है very boastful and talkative person, बातुनी, सेखीबाज, जो अपनी जो है प्रशंसा में एकदम गप्पे दिए जाता है, पुल बांधे जाता है, उसको कहते हैं, है ना। आडंबर जो दिखाता है अपने चारों तरफ उसको कहते हैं, जो सेखी दिखाए उसको कहते हैं very boastful and talkative person. देखिए, सेखीबाज, बकबकिया आदमी जो बहुत ज्यादा बोलता है, बहुत ज्यादा बोलता है, पल भर में वो जाके ट्रंप से मिलके वापस आ जाता है। हाँ, ऐसे ऐसे लोग भी हैं भाई। ठीक है, Synonyms क्या है देखिए, बोस्टर, इसका मतलब होता है सेखीबाज, लबाड़। लबाड़ <laughs> जो है वो देहाती शब्द है, जो झूठ बोलना अत्यधिक डींग हाँकने वाले को कहते हैं, वो रीजनल में कहते हैं लबड़ा है क्या, तो ये जो झूठ बोलने को कहते हैं लबाड़, ठीक है। बॉस्टर, बॉस्टर का मतलब होता है सेखीबाज, लबाड़, ठीक है। ब्लो हार्ड का मतलब भी होता है सेखीबाज, ब्रागर का मतलब भी होता है डींग हाँकने वाला, वॉन्टर का मतलब होता है सेखीबाज, ट्रम्पेटियर का मतलब होता है डींग हाँकने वाला। ऐसे एक इंस्ट्रूमेंट है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, उसको बजाने वाले को भी कहते हैं और डींग हाँकने वाले को भी कहते हैं ट्रम्पेटियर, ठीक है। गैस बैग का मतलब होता है बकबकिया आदमी, है ना, जो हवाबाजी करे बिल्कुल। और पॉजर का मतलब भी होता है दिखावा करने वाला। तो ब्रेगार्ट बड़ा ही मजेदार शब्द है, है ना, और ये आपके आसपास में कई सारे मिल जाएंगे, पता करिएगा आपका ब्रेगार्ट कौन सा है, ठीक है। ब्रेगार्ट का मतलब यहां पर है सेखीबाज और बकबकिया आदमी से। Boaster, blowhard, bragger, vaunter, trumpeter, gas bag and poser, ये इसके सिनोनिम्स के तौर पर इस्तेमाल होता है। अगला है पॉपिंजे। पॉपिंजे भी होता है दिखावा करने वाला, ये भी ब्रेगार्ट का सिनोनिम्स है और इसके सिनोनिम्स के तौर पर इस्तेमाल होता है। चलिए Antonyms देखें। हम्बल, ऑब्वियसली हम्बल का मतलब होता है विनम्र, सीधा साधा आदमी, तो भैया वो लबार नहीं होगा, झूठ की डींगे नहीं मारेगा, है ना। साय का मतलब होता है संकोची, मतलब है कम बोलने वाला भाई। इंट्रोवर्ट मतलब होता है, देखिए यहां पर है, ये नहीं है, इंट्रोवर्ट का मतलब होता है अंतर्मुखी, है ना, ये मीनिंग गलत है यहां पर। अंतर्मुखी, इंट्रोवर्ट का मतलब क्या, ऐसा इंसान होता है ना जो अपने मन की बात खुलकर किसी को नहीं कह सकता है, उसको कहते हैं इंट्रोवर्ट। तो वो कम बोलेगा, मौन रहना, शांत रहने वाले को कहते हैं इंट्रोवर्ट। क्वाइट, इसका मतलब भी होता है शांत। यहां पर देखिए मीनिंग जो है गड़बड़ है। क्वाइट का मतलब शांत, चुप होता है, तो मतलब है कम बोलने वाले के सेंस में आ गया। तो देखिए यहां पर जो मेरे चार आए शब्द, कौन कौन सा आया, यहां मीनिंग पहले से लिखा हुआ है, एडिट करने की गड़बड़ी है यहां पर, तो इसको ध्यान नहीं देना है। जो ब्रेगार्ड शब्द आया, पहला कौन सा आया, पहला आया एपोप्लेक्टिक, दूसरा कौन सा आया एम्ब्रोग्लियो, तीसरा कौन सा आया केफकेस्क, चौथा मेरे सामने है ब्रेगार्ट। इसका मतलब होता है सेखीबाज या बकबकिया आदमी। Boaster, blowhard, bragger, vaunter, trumpeter, gas bag, poser और पोपिंजे, इस सब का मिला जुला कर एक ही मीनिंग है, डिंग हाँकने वाला सेखीबाज आदमी, है ना। और Antonyms जो है वो है हम्बल, साई, इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट का मतलब होता है अंतर्मुखी। ध्यान दीजिएगा यहां जो लिखा हुआ ये नहीं, इसका इंट्रोवर्ट का मतलब होता है अंतर्मुखी, जो कि किसी से खुल करके अपने मन की बात ना कह सके। और इसका उल्टा होता है एक्सट्रोवर्ट। बहुत सारे होते हैं एक्सट्रोवर्ट होते हैं, बहुत बोलते हैं। तो यहां पर एक सेंस में जो है अंतर्मुखी आएगा कि वो ज्यादा नहीं बोलेगा, इस सेंस में इस्तेमाल होगा। और क्वाइट मतलब होता है शांत या चुप, तो जो शांत या चुप रहेगा वो डिंग नहीं मारेगा, सेखी नहीं मारेगा। कह रहा है you sound like a braggart, so you should try to be more humble. आप जो है ना सेखीबाज की तरह प्रतीत हो रहे हैं, इसलिए आपको जरूरी है, आपको चाहिए कि आप कोशिश करें हम्बल बनने की। You should like a braggart, so you should try to be more humble. अभी तक इतने दूर के सफर में चार शब्द कहने को है, लगभग 40 के आसपास आप पहुंच गए हैं। जी हां, बड़े कंजूस हैं आप लोग, इतने के बाद भी लाइक वाइक नहीं करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, और बीच में ही और, और एक और चीज डाउनलोड कर लेते हैं। अरे भाई डाउनलोड करके संपत्ति पिटारे में रख के क्या होगा मेरे भाई, उसी समय में खत्म कर लो ना, ये ज्यादा बेहतर है। चलिए कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, है ना, ये ये आपकी ड्यूटी है। चलिए वो करेंगे तो हमको भी मजा आएगा ना। यहां पर देखिए अब कि ब्रेगार्ट के पहले जो आया तीन वर्ड वो कौन कौन सा आया। पहला आया एपोप्लेक्टिक, इसका दो मीनिंग आया, अत्यधिक क्रोधित के सेंस में और पैरालाइज्ड के सेंस में। उसका दूसरा आ गया इम्ब्रोग्लियो, उलझन वाली स्थिति जो होती है, उलझन अस्त व्यस्तता के सेंस में। तीसरा आ गया कैफकेस्क, मतलब विचित्र, अजीब, बिजार के सेंस में। और चौथा हमारे सामने ब्रेगार्ट, मतलब है सेखीबाज, बकबकिया आदमी, boaster, blowhard, bragger, vaunter, trumpeter, gasbag, poser, popinjay. ये क्या है इसका सिनोनिम्स। और Antonyms क्या है? हम्बल, साई, इंट्रोवर्ट, क्वाइट। अंतर्मुखी होता है, जो कम बोलता है उसको इंट्रोवर्ट कहते हैं। यहां पर मीनिंग गड़बड़ था, इसको हटा दिया। क्वाइट एडिट करने में गड़बड़ी हुई, शांत और चुप। चलिए, you sound like a braggart so you should try to be more humble. आज के सेशन का आखिरी वर्ड इब्यूलिएंट है ना। इब्यूलिएंट का एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, ठीक है, मतलब होता है cheerful and full of energy. क्या है? Cheerful and full of energy, मतलब होता है उत्साह से भरा हुआ। इसका जो पहला है एक्सुबरेंट, मतलब होता है उल्लासपूर्ण। क्या होता है? एक्सुबरेंट का मतलब होता है उल्लासपूर्ण। बॉयंट का मतलब होता है प्रफुल्लित या हसमुख। अगला है जोंटी। जोंटी का मतलब होता है जिंदा दिल, बांका छैला, सुने होंगे, जो एकदम खुश मिजाज लोग होते हैं उसको कहते हैं बांका छैला, तो उस सेंस में इस्तेमाल होता है जॉन्टी, है ना। एक्सिलरेटेड का मतलब होता है आनंदित। उसके बाद देखिए जुबिलेंट का प्रफुल्लित और हर्षित के सेंस में इस्तेमाल होता है, जो कि उत्साह से भरे यानी कि इबुलिएंट के सिनोनिम्स के तौर पर इस्तेमाल होता है। और आखिरी जो वर्ड है यहां पर इंथुजियास्टिक, मतलब होता है उत्साही। तो मेरा जो आखिरी फाइनल सेशन का वर्ड है वो है इबुलिएंट। ये किसके बाद आया? तो ये आया एपोप्लेक्टिक, एम्ब्रोग्लियो, कैफकेस्क, ब्रेगार्ट, और आखिरी जो वर्ड आया वो है इबुलिएंट, और ये एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है। इसका जो सिनोनिम्स है वो है exuberant, buoyant, jaunty, exhilarated, jubilant, enthusiastic. Antonyms देख लें, डिप्रेस्ड मतलब होता है उदास। अगला देखिए इंडोलेंट मतलब होता है आलसी, जो उत्साह से भरा हुआ होगा वो आलसी नहीं होगा, इस सेंस में इसके Antonyms के तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ है। अपथेटिक मतलब होता है उदासीन, निरुत्साह, जिसमें कोई उत्साह ना हो। लेथार्जिक सुस्त और अकर्मण्य। स्लगिश मंद, सुस्त और आलसी, है ना। टिडियस नीरस और उबाऊ, इस सेंस में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो अभी तक फिर से एक बार दोहराते हैं, पहला वर्ड आया, और सीरियसली आराम से सुन लीजिए, पहला वर्ड आया एपोप्लेक्टिक, दो मीनिंग क्या? अत्यधिक क्रोधित और पैरालाइज्ड के सेंस में। दूसरा क्या आया? इम्ब्रोग्लियो, मतलब है अव्यवस्था और उलझन की स्थिति वाला, उलझन और अस्त व्यस्तता से। तीसरा आया केफकेस्क। केफकेस्क का मतलब था बिजार, विचित्र और अजीब। उसके बाद जो चौथा आया ब्रिगाट, मतलब है सेखीबाज। और जो आखिरी है इबुलिएंट, ये एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, उत्साह से भरा। सिनोनिम्स है exuberant, buoyant, jaunty, exhilarated, jubilant, enthusiastic. ठीक है, Antonyms है depressed, indolent, apathetic, lethargic, sluggish and tedious. My father is naturally ebullient personality. मेरे पापा जो है वो नेचुरली एब्यूलिएंट पर्सनालिटी है, उत्साह से भरे हुए पर्सनालिटी है, उत्साह से भरे हुए इंसान है। My father is naturally ebullient personality. तो एब्यूलिएंट एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, है ना। एब्यूलिएंट क्या होता है? एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है। ये इसका मतलब होता है उत्साह से भरा हुआ, cheerful and full of energy. एक बार फिर से देख लेते हैं, सिनोनिम्स है exuberant, buoyant, jaunty, exhilarated, jubilant और एंथुसियास्टिक। Antonyms है depressed, indolent, apathetic, sluggish, tedious. ये सारे Antonyms के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये जो सेशन है वो आपके लिए बहुत मजेदार रहा और आपने इसमें काफी जो है रुचि से सारे शब्द को सुना, नोट डाउन किया और सीखा। वैसे एक बार फिर से आज के सेशन में कौन-कौन से पांच वर्ड्स हमने सीखे यहां पर, तो पहला जो आया वो था एपोप्लेक्टिक, है ना। क्या था? एपोप्लेक्टिक। दूसरा क्या था? एपोप्लेक्टिक का दो मीनिंग, अत्यधिक क्रोधित और पैरालाइज्ड। दूसरा आया एम्ब्रोग्लियो, अस्त व्यस्तता और उलझन। तीसरा क्या आया? तीसरा आया केफकेस्क। चौथा क्या आया? ब्रेगाट। और पांचवा और आखिरी इबुलिएंट। सारे के सारे वर्ड ऐसे हैं जो आपको आपके क्वेश्चन पेपर में जाबजा दिख जाएगा, आपके बोलने में, आप किसी जर्नल को पढ़ें, न्यूज़पेपर पढ़ें, सब जगह जितने भी वर्ड्स मैं करा रहा हूं मैं ये ध्यान रखता हूं कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके बोलचाल में, स्टाइल और ट्रेंड में होने के व्यू से वो अपडेटेड हो, आउटडेटेड ना हो, जिसका यूज ना होता हो। तो ये बात, ये जिम्मेदारी मेरे ऊपर छोड़ दीजिए और आप निश्चिंत होकर के इस दसों एपिसोड के वर्ड्स को नोट डाउन करके, रिवीजन करके रेडी रहिए। कोशिश करेंगे हम किसी दिन इस पर क्वेश्चन सेट भी लेकर के आए। ऐसे हम इसी तरह के एपिसोड के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। उम्मीद तो ये है कि ये सेशन, ये वर्ड्स, सिनोनिम्स, Antonyms सब आपको मजेदार लगा होगा और आपको ये वीडियो बहुत अच्छा पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा आप इसे लाइक कर दें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि यहाँ से अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले, आपका कोई भी सेशन मिस ना हो। आप घर में रहिए, अपना और अपने परिवारजनों का ख्याल रखिए, एकदम जीतोड़ मेहनत कीजिए, वैसे बच्चे जिनकी आईबीपीएस PO की प्री टेस्ट है, उन सबको ऑल द बेस्ट। बेहतर करके आइए और एकदम जो नेचुरल गेम है वो करके आइए, बिंदास, किसी भी तरह का टेंशन नहीं लेना है। So all the best IBPS के लिए आप सबको ऑल द बेस्ट। भगवान आपके मन को इतना शांत रखे कि आप अपना सबसे उम्दा परफॉर्मेंस दे करके आइए। एक बार फिर से all the best. LearnEnglishWithoutRules के सेशन से this is B K Singh signing off. Keep reading, keep practicing. Thank you, God bless you.